जानते हैं एक Home remedy जिसके लिए दूध या फिर पानी में एक चीज मिलाकर पीना है। नसों में ब्लॉकेज, नसों का दर्द, कोलेस्ट्रॉल का बड़ा होना, ट्राइग्लिसराइड का बड़ा होना, डायबिटीज होना और अगर आपका खून गाढ़ा है, वेरिकोज वेन की समस्या है, जॉइंट्स में हमेशा सूजन रहती हो और आपको चलने फिरने में दिक्कत हो रही है, डेली रूटीन के काम करने में भी दिक्कत हो रही है, तो यह समस्या भी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। फ्रेंड्स, ये Home remedy उम्र बढ़ने के साथ होने वाली सभी बीमारियों को दूर करेगी और अगर आपकी उम्र ज़्यादा नहीं है फिर भी यह बीमारियां हो रही हैं तो भी ये आपको चुस्त दुरुस्त बनाएगी और आपके शरीर को हेल्दी रखेगी, आपकी हड्डियों को स्ट्रांग बनाएगी, नसों में ब्लॉकेज नहीं होने देगी। इसे आप एक टॉनिक की तरह रात को सोते समय दूध में मिलाकर पीकर देखें, आपको पहले ही दिन से रिजल्ट्स मिलने लगेंगे। बहुत ही सिंपल सी रेमेडी है। जी हाँ डियर फ्रेंड्स, मैं हूं Dr. Seema Gupta, एक Ayurvedic डॉक्टर, और आपको इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहली चीज लेनी है फ्लैक्स सीड यानी कि अलसी के बीज। अलसी में होता है लिनोलेनिक एसिड, इसके अलावा इसमें हाई क्वांटिटी में प्रोटीन होता है, साथ ही इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है। अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, विटामिन डी थ्री की कमी है, तो अलसी बहुत अच्छी है आपके लिए। ये इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बना देगी, जोड़ों के दर्द को दूर करती है, सूजन को दूर करती है। साथ ही जिनको शियाटिका की समस्या रहती है या फिर जिनको कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, साथ ही दमा रहता है, खांसी रहती है, उनके लिए भी अलसी बहुत ही अच्छी होती है। यह वात और कफ दोष को दूर करती है। अलसी थायराइड में भी बहुत अच्छी है, हार्मोनल इम्बैलेंस को ठीक करती है। अलसी के एक नहीं सैकड़ों फायदे हैं। तो आपको करना क्या है, एक पैन में चार से पांच चम्मच अलसी डाल देनी है और लो फ्लेम गैस में हल्का हल्का आप इसे भून लें। अलसी जलना नहीं चाहिए, हल्का ड्राई रोस्ट करना है। जब अलसी भुनने लगेगी तो यह चढ़-चढ़ की आवाज करने लगेगी और इसमें से अच्छी खुशबू भी आने लग जाएगी। फिर इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर अच्छी तरह पीस लेना है, इसका फाइन सा पाउडर बना लेना है। अब आपको दूसरी चीज जो इस पाउडर में ऐड करनी है वो है सौंठ पाउडर यानी सूखे हुए अदरक का पाउडर। फ्रेंड्स, सौंठ पाउडर आपको आसपास के Ayurvedic दुकान में या फिर किसी भी पंसारी की दुकान में आसानी से मिल जाएगा। सौंठ पाउडर क्या करेगा, आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को तेज करेगा, जिससे नसों के ब्लॉकेज दूर होगी, हड्डियों में होने वाला दर्द दूर होगा, शरीर में अगर कोलेस्ट्रॉल जमा है तो वो दूर होगा। साथ ही साथ यह मधुमेह यानी डायबिटीज की बीमारी को क्योर करेगा और आपके शरीर में बढ़े वात और कफ को कंट्रोल में करेगा।
आपने आधा चम्मच के बराबर सौंठ पाउडर चार चम्मच अलसी पाउडर में ऐड कर देना है। अब इसमें तीसरे इंग्रेडिएंट जो आपको इस्तेमाल करनी है वो है दालचीनी। दालचीनी आपको एक चौथाई चम्मच इसमें ऐड करनी है, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करनी। दालचीनी के फायदे की अगर हम बात करें तो यह शरीर में कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, साथ ही आपके हड्डियों के दर्द को दूर करता है, नसों को मजबूत करता है। अगर आपको joint pain की समस्या रहती है, घुटनों में दर्द रहता है, कंधों में दर्द रहता है, बैक पेन की समस्या रहती है या फिर आपको एड़ियों में दर्द रहता है तो इन सभी समस्याओं को दूर करेगी। साथ ही साथ दालचीनी एसिडिटी को भी कम करती है। फ्रेंड्स, अब चौथा इंग्रेडिएंट आपको जो इस पाउडर में ऐड करना है वो है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर आपके joint pain की समस्या को दूर करेगा, आपके लिवर के लिए ये बहुत अच्छा होता है और साथ ही साथ आपके शुगर लेवल को मेंटेन करता है, नसों में ब्लॉकेज को दूर करता है, शरीर में सूजन हो तो उसको दूर करने का काम करेगा। तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर देना है। अब इस बने हुए पाउडर का इस्तेमाल कैसे करना है, कितनी मात्रा में करना है, फ्रेंड्स आप इसको दूध के साथ इस्तेमाल करें। कुछ लोग कहेंगे कि हम दूध नहीं पीते, तो आप आलमंड मिल्क यानी कि बादाम मिल्क ले सकते हैं या फिर कोकोनट मिल्क के साथ ले सकते हैं। अगर फिर भी आप किसी भी तरह का दूध नहीं ले सकते हैं तो आप एक कप गुनगुने पानी के साथ इस पाउडर को ले सकते हैं। आपको एक चम्मच इस चार चीज़ों से बने पाउडर को लेना है और उसे एक गिलास दूध में ऐड करके पीना है। इसे रात को सोने से जस्ट पहले लेना है। रात को सोने से पहले इस रेमेडी को लेंगे तो आपको इसका हंड्रेड परसेंट फायदा मिलेगा, क्योंकि रात को सोने के समय आपका पूरा शरीर को ये डिटॉक्स करेगा, शरीर को रीजनरेट करेगा। इस तरह से आपको इसे 20 से 25 दिन तक लेना है। आप देखेंगे कि आपको फर्क महसूस होने लगेगा, नसों में ब्लॉकेज दूर होने लगेगी, हड्डियों का दर्द खत्म हो जाएगा, कोलेस्ट्रॉल रिड्यूस होने लगेगा, आपका ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल होने लगेगा। तो I hope आपके लिए जानकारी लाभदायक सिद्ध होगी। Thank you.